dual camera phone का concept जो है ना वो काफी जातो पॉपूल रहता 2018 में और हमें कई सारे ऐसे phones देखने को मिलें जिनके आपको dual cameras देखने को मिलता था लेकिन फिर Huawei हागी 2018 में जो अपने triple camera का setup लाई और साल के end होते होते तक Samsung ये अपने चार camera वाला phone ले आए और अब तो बात ऐसी की जारी कि Nokia अपने 5 camera वाला phone लाने वाली है और एक LGB phone बना रही है जिसमें 16 camera होंगा है जी हाँ आप लोगों ने सही सुना ऐसे 16 camera वाला phone भी आने वाला है लेकिन सवाल यह होता है क्या इतने cameras की जरूर रहत है और इतने सारी cameras लगा कि phone क्या क्या नया कर सकता है तो आज हम इसी पर बात करते हैं तो अगर हम normally अगर हम quad camera setup जो Samsung के phone में देखने को मिलता है तो उसके अंदर आपको एक main camera देखने को मिलता है उसके बाद एक depth sensor है जिससे आप book या portrait वाली photographs को ले सकते हो उसके बाद एक telephoto zoom lens मिलता है इसे zoom करके photo ले सकते हो और एक ultra wide angle lens मिलता है जिसाब 120 degree उसे जादा wide की photograph ले सकते हो तो इतने सारी lens का तो एक बात में use हो रहा है लेकिन 5 camera वाला phone आने वाला है और 16 camera वाले आने वाला है तो अखिर इसमें क्या हो सकता है तो देखा जाए तो 16 camera वाला phone LG पहली company नहीं होगी जो इतने camera वाला phone लाईगी इससे पहले light L16 एक phone आया था उसके अंदर भी 16 camera लगे हुए थे और उसके अंदर 16 अलग अलग separate camera module लगे थे यानि कि 16 अलग अलग sensors थे और उनमें 16 अलग अलग type के lenses लगे हुए थे जो एक साथ कई सारी images को capture करते थे और उन सब को merge करके काफी high detail और एक high resolution वाली image को provide करते थे और इतना ही नहीं इतने सारे lenses की data को मिला कि या अलग अलग focal length की photographs को भी लेने में capture करते थे जैसे 28 mm, 70 mm, 150 mm मतलब अलग-अलग lens से photo लेते और उन सब को merge करके multiple aperture और multiple focal length की images provide करते थे और यह कुछ वैसा ही है जैसे DSLR में आप अलग-अलग lenses लगा के photograph लेते होना तो इस तरीके से एक phone भी ले पा रहा था लिकिन यहां पे आपको अलग-अलग lenses लगाने की जुरुरत नहीं है क्योंकि जो phone के अंदर जो cameras लगे हूं इतने सारे वो ही इतने अलग-अलग angles से photo लेंगे और उन सबको अलग-अलग तरीके से मर्च करके आपको multiple aperture में और multiple focal lens में images दे देंगे मतलब को कुछ ऐसी high quality images देखने को मिलेंगी जो पहले सिफ DSLR से लेना पॉसिबल थी और अगर हम Nokia 5 lens के setup की बात करे तो उसके अंदर में multiple lenses लगे हैं और उन सबके अंदर multiple sensor लग लग हो यानि कि जो megapixel count है इन 5 lenses का वो अलग होगा और है इन में जो lenses होंगे आपको काल जीस के देखने को मिलेंगे जिससे हो सकते हैं कि आप एक time पे अलग-अलग एंगल से images ले पाओ और उनको photo लेने के बाद उन्हें आसानी से change कर पाओ यानिकि editing में आप इसकी focal length, aperture और जो perspective होता है यानि कि कुछ ऐसी चीज़े होती है जिने आप normally photograph लेने पर editing में changes नहीं कर सकते हैं तो वह सारे चीज़े आप photograph लेने के बाद भी कर पाओ और यह भी हो सकता है कि आप इसे 3D images भी ले पाओ पर देखने वाली यह बात है कि Nokia exactly इस phone को कब लाती है और इसके अंद पर एक ही photograph को लेंगे और जब आप एक photo लोगे तो photo के particular section को replace कर पाओगे किसी और camera के lens के साथ यानि कि photo के अंदर आपको ऐसी high level editing डेखने को मिले कि जो इससे पहले possible नहीं थी और फोन के अंदर perspective और 3D images जैसी कई सारी चीज़े ले पाओगे और camera angle भी image लेने के बाद भी चेंज कर पाओगे यानि की photo लेने के बाद भी उसमें कई सारे changes कर पाओ ये चीज़ पॉसीबल हो पागी LG के phone से वैल इतनी information निकल कर आई है उनके patent से लेकिन देखने वाली बात है कि actually में इतने सारे cameras का companies use कैसे करती है और reality में इसका कोई real life implementation हो भी पाता है कि नहीं और को मिलेंगे जिन में 5 camera, 10 camera, 16 camera लगे हो बाकि आप लोग आने वाले phones में कितने cameras देखना चाहोगे तो ये बात नीचे comment में बताओ, thank you आप का वीडियो देखने के लिए मैं आप से मिलता हूं next video में, goodbye